हाँ जी दोस्तों, आज JKSSB के रिलेटेड जो केस था हाई कोर्ट में जो फाइनल डिसीजन आया, उसके बाद JKSSB की वेबसाइट में भी थोड़ी हरारत आई है। और जो एक कंपनी है जिसको ब्लैकलिस्ट किया गया है, इसके बारे में आज बात करेंगे। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब ताकि आप तक सारे अपडेट्स पहुंचते रहें। जितने जल्दी हो सकता है जो भी अपडेट आता है we try to reach out to you with that update as soon as possible. तो आप लोग सब जानते हैं कि J K P S I, J E civil और फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम, इन एग्ज़ामों में जो है काफ़ी स्कैम के एलिगेशंस आए थे, काफ़ी केस हुए थे, एग्ज़ाम को कैंसिल करना पड़ा था। दैट मीन्स ये जो कंडक्टिंग अथॉरिटी थी इसकी, जो कंडक्टिंग बॉडी थी, ऑब्वियसली ये आज तो कल तो होना ही था। अब ये इतना लेट क्यों हुआ जब पहले ही स्कैम प्रूव हो गया था, बाकी चीज़ क्या हुई वही इसमें लिखा हुआ है नोटिस में कि एग्जैक्टली क्या कार्रवाई की JKSSB के बोर्ड ने। ये बेसिकली डिसीजन आया है JKSSB की बोर्ड मीटिंग से, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि two hundred twenty six board meeting में जो सोलह पाँच दो हज़ार तेईस को हुई थी, ये इनने शो कॉज नोटिस सर्व किया था मैट्रिक प्राइवेट लिमिटेड को, जिसने ये सब एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए थे जे के पी एस आई के, जे ई सिविल के और फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के। और इनको ये कहा गया था कि आप you have failed to maintain hundred percent secrecy of the question paper, और इन पे इनका रिस्पांस मांगा गया था। और आज ये डिसीजन देते हुए जो है पीएससी ने बोला है कि the board deliberately upon the matter and taking note of the instruction of general administration department that Matric had failed to hold examination for the post of finance account assistant, JE civil and sub inspector home held in 2022 in fair and transparent manner and is not and its response to show cause notice dated 17/5/2023 is not convincing in the line and terms and condition. तो जो रिस्पॉन्स इनने सत्रह पाँच दो हज़ार तेईस की तो दो सौ छब्बीसवीं बोर्ड मीटिंग में पूछा था, वो रिस्पॉन्स इनको सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगा। इसके चलते मैट्रिक प्राइवेट लिमिटेड को डिबार कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है, ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है for a period of two year. और अगर इन पे जो एलिगेशंस लगी हैं, अगर वो कन्विक्ट हो जाते हैं, जो सीबीआई की अभी कार्रवाई चल रही है, तो ये बैन एक साल और बढ़ा दिया जाएगा, यानी तीन साल तक ये ब्लैकलिस्ट किए जाएंगे। इट्स एक मेजर अपडेट है, क्योंकि ये चीज़ अभी तक सामने नहीं आई थी कि जो matric matric tech services private limited ने किया था उस पर क्या कार्रवाई हुई। So finally it has been done. तो कहीं ना कहीं अब JKSSB की वेबसाइट पे ऐसे नोटिस आते रहेंगे जिसमें कहीं ना कहीं एग्जाम के रिलेटेड और बाकी चीज़ों के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। So you should all be prepared. और आगे देखते हैं कि अब जो हाई कोर्ट की जजमेंट आई है उसके बाद आने के बाद क्या इम्पैक्ट होता है, क्या इम्पैक्ट एपटेक पे पड़ता है, टीसीएस कब से एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, ये सब चीज़ें आने वाले टाइम में खुलासा होगा। However stay connected and keep preparing. ये वीडियोज़ आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए नहीं बल्कि आपके आपको मोटिवेट करने के लिए हैं कि आप अपनी पढ़ाई करते रहो, आप कभी भी एग्जाम हो सकता है। So keep studying, keep working hard and happy Rakshabandhan to everyone once again. Thank you.